सिटी न्यूस की अदालत में इस बार हाजिर होंगे कॉंग्रिस के प्रदेश सचीव जीतू पटवारी देखिए सिटी न्यूस की अदालत शनिवार शाम चार बजे और रात आट बजे सब्सक्राइब चाहिए न्यूस की ऊदालत में आज हमारे साथ हाजिर है प्रदेश कॉंग्रेस के सच और प्रदेश यूग से पूर्व अध्यक्स जीतू पटवारी जी पटवारी सिटी न्यूस की है जीतु पटवारी जी ने सीधे उनी के श्रिमोग से जानेंगे जीतु जी सबसे पहला सवाल आपके सामने जनता की और से आता है सिटी न्यूस की अदालत में सिटी न्यूस के दर्शक चाहते हैं कि राव विधान सभा में जीतु पटवारी एक ऐसा नाम है जो एक फोन कॉल पर जनता के बीच हाजिर हो जाता है और एक ऐसा नेता है जो सुबह पांच बजे से मॉर्निंग वॉक में जनता के साथ कंदे से कंदा मिलाकर दौरता नजर आता है उनके साथ जिम करता नजर आता है और शाम को उनकी समस्याओं का समाधान करता नजर आता है कहां से मिलती है राजनेति गुर्जा जीतू पटवारी को बात ये है कि सार्जनिक जीवन में जिस दिन हमने एक तरह से सुभाविक रूप से वेक्ति जुड़ता है लोगों के दिन चरिया कि समस्याओं को लेकर अगर आप उनकी बात करते हैं उनका दुग दर्द को पहचानते हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं तो मैं समझता हूँ उनका एक तरह का अशिरवाद या उनकी दुआएं इतनी होती है कि अपने आप उर्जा देती है और उन दुआओं के साथ अगर फिर आदमी चलता है और आपकी केता है कि हाँ भीया इसने मेरा एक काम करवा दिया एक राजनितिक वेक्ति के लिए या हमारे इस संस्था के लिए काम करा दिया कर दिया तो उसकी उर्जा ही वेक राइजनितिक वेक्तिको जादा उर्जा देती है मैं समझता हूज यह यह रहरे हैं कॉंग्रेस के जाबा सिपाइं में आगे बढ़ते हैं यु वकॉंग्रेस के जब प्रदेश के तौर पर विट्वारी का नाम Congress आला कमान ने घूशित किया था वैसे ही यूवक Congress की सेना में जान सी फूख दी थी आपने ऐसा कॉन सा कि मेरा जो पार्टी के प्रती समर्पन है और पार्टी की नीतियों को आम जनता तक आम यूवाओं को जोड़ने से लेके उनके पार्टी के काम को आम जनता तक ले जाने का मैंने भर्चक प्रयास किया था मैंने खूब कोशिश की दिन रात महनत करके कि हर यूवा को मैं टच क करूं मुझे अच्छा भी लगा कि लोगों का ने युवाओं का समर्थन मुझे मिला और एक यूद Diati की पहचंड में बनी वर्तमान में प्रदेश कांग्रेस के आप सचिव रहीं कांग्रेस Till एक बात करें या कॉंघ्द με कि तरीके से आप Congress की स्थिति का आंकिलन करते हैं क्योंकि 2013 साल नया शुरू हो चुका है और विधान सभा चुनाओ लगभग की आहट होने वाली है ऐसे में Congress के हालातों पगर हम बात करें प्रदेश सचीव होने के नाते क्या नजरिया बनता है आप किसी भी जिले में हम जाते है कहीं भी यह नहीं लगता है कि कोई कहता है कि आठ सीठे एक लोग सभा में से तो पांच आएगी सब पांच-छे सीठे हर हालत में बताता है जिस तरीके से मदेश में राटल भिहारी वाच्पई जी प्रदान मंत्री से उन्होंने फिल गुड चलाय था उसी प्रकास से जिरा में उसका दम निकलेगा और जनता कहेगी कि आप गलत है और कांग्रेस पार्टी को समर्थन देगा अगर आपकी विधानसभा की बात करें तो विधायक हैं जीतु जिराती आपके आला की बहुत नजदीक ही माने जाते हैं आपके दोस्त भी है वेक्तिकत तौर पर क् कि चुनौती को किस तरीके से आप मानते हैं और जो आपने मेहनत इन पिछले चार सालों में की हैं किस तरीके से भाजपा को पटक्षनी देने के लिए कॉंग्रेस के जावा सिपाई जीतु पटवारी ने राव विधानसभा के चकर लगाना तेज कर दी है और जो लगातार को बूलता हम कि राजनिती में जीत कर तो सब सेवा करते हैं हार कर सेवा केसी होती है इन पांस सालों में चार सालों मैंने सीखा है बश्कुल जैकर मैंने हमेशा प्रयास कि मेरे पास आया है कहीं या जो मेरे से किसी ने कोई आस लगाई है मैं उसको पूरी करूं कभी एसास तो इस बात की और मेरी ताकत से बलवित हुई और मेरे में मन में एक उर्जा निकली कि नहीं और ताकत से हैं और वो सतत चलता रहा मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं चुनाओ 2013 में लड़ा और पार्टी ने मुझे टिगिट यहां रहू से लड़ाया तो मुझे जनता फूल स कहा जाता है कि एक जमाना था जब रहूल गांदी की कोर टीम हुआ करती थी जिसमें खुद रहूल गांदी और उनके नीजे सलाकार कनिश्क सिंग हुआ करते थे उसमें जीतू पटवारी का खासा दखल होता था और युवक कांग्रेस के जो बड़े एहम फैसले लिये जा रहूल गांदी जी की अपनी एक इसने मेरे पर है यही कारण था कि मैं प्रदेश के नहीं तो कई लोग लग जाते हैं सालों लग जाते हैं इस जगे जाने में तो मैं समझता हूं गांदी परिवार का रहूल जी का मेरे इसने है और रहूल जी जब जब भी जो जो भी उनक आपके राजनेतिक गुरू दिग्विजा सिंग कहे जाते हैं वरतमान में कॉंग्रेस में राष्ट्रे महासचिव हैं वो और मद्यप्रदेश की में दस साल राज किया है बतौर मुख्य मंत्री क्या लगता है कितना दिग्विजा सिंग की तरफ से आपको दिशा निर्देश मिलते हैं और खासता और पर जो आपकी पूरे प्रदेश भर में दौरे चले करते हैं चाहे आदिवासी अंचल जाबुआ की हम बात करें नीमच की बात करें मनसौर की बात करें इंदौर की बात करें रतलाम की बात करें तो जो लगातार दौरे कारिकरम आपके रहते हैं व की नितियों को पार्टी आम जन्ता के गरीब जन्ता के अधिवासी के अल्प संख्यक भाईयों के हितों का केसे हम द्यान रखें यह वह पूरी ताकस से कहते हैं वह कहते हैं राज्व निति सिर्फ गली-णाली और गडर की मियर राज्व निति चुनाव जीतने और अर शारने है और रही बात बहुत अच्छे इंसान है अपने बात में सपश्टा रहती है किसी से डरते नहीं है दर संकल्पी है मैं समझता है बहुत से अच्छा ही है केंद्री मंतरी कमलनाथ के भी आप बहुत नजदी की माने जाते हैं ऐसा कहा जाता है कि कमलनाथ जी आपको बहुत प् पर्दिभार के बड़े सदस हैं सबसे तक्रीबन मेरे अच्छे संबंद हैं और सब ऑफ जो सीनियर नियर नियता है, बात दिल्ली दरबार की नहीं है जब जब भी ऐसी आवशकता पड़ती है किसी पार्टी के कामों को लेकर किसी वेक्तिकत कामों को लेकर तब तब दिल्ली जाना होता है नहीं तन्य था मैं आथ हमारे छेत्र में और प्रदेश में जो भी काम मिलता है पार्टी काव करता है आपने शेत्र की बात की है राव विधान सभा पर वापस लोटते हैं राव की अगर बात करें तो तमाम विकास कारें को लेकर के अंदेखी का आरोप लगाता और वर्तमान विधायक जीतु जराती पर लगता है दो ऐसे ब्रिज कहा जाए जिसे राजनितिक सितु भी करार दि आप क्या मानते हैं वाकई में विकास हुआ है राव विधान सभा का बात ये है कि भारती जनता पार्टी का जब से शाशन आया है या जीतु जुराती जी जब से विधायक बने है बिलकुल मैंने उनसे हर जगे सवाल करता हूं कभी आपके चैनल पर आने का उसर मिलेगा आ मैं आपके चैनल के माध्यम सुन से पूछना चाहता हूं जी बिलकुल आपने से कौन से काम किये हैं जो आप इस राव विधान सभा में एतिहासिक बता सकते हैं कि ये मैंने करवाया बिलकुल ठीक है केंद्र की योजनाओं को आप कहते हैं ये मैंने बनवा दिया उसमें आ अधिक्ष रेते हुए सारे मंत्रियों से आपके संबंद हो सकते हैं जिस परिस्तिती में था उस परिस्तिती में राव विधान सभा का नक्षा प्रदेश में होना था विकास को लेकर बिलकुल ठीक है आपने उसके विपरीत एक कालोनी में ऐसी बता दें जिसमें आप इस से अधिक चले गए ऑधन प्रतिशत कालोनिया नब्हे प्रतिशत कश्ट महुले नब्हे напр centuries गरीब बस्तियां जिसमें J manos जीते हैं गयी नहीं नहीं तो मेरा सवाल है कि जो विकति महा कभी गया नहों उनके सुख दुख में खड़ा नहुआ हो उनके किसी कारिकरम में पार्टी कारिकरम होता है आप चले जाते हैं पाँच किसी महले मिलते हैं और फिर मुनी दिखाते हैं मेरा सवाल है विकास तो कहीं कोशो दूर रहे गया आप निरंतर महां पांच बार किसी एक महले में गए हो तो मैं उनको उसी दिन के दुआ कि आप सबसे सर्वस्रेश्ट विधायक हो आप पांच बार इस चार साल में पांच ब दिखाई है कि जीतु पटवारी ने जनता की समस्याइं सुनी है जीतु जिराती ने क्या किया इसका तो मुझे मैं इस परसवर पर बात नहीं करना चाहता हूं पर एक email होने के नाते उनको जाना था रही बात मेरी यह में जवाब दूआ तो ठीक नहीं रगेगा जनता से प पनाने में मेहति भूमी का जीतु पटवारी की रही आप पूछेंगे कैसे तो जनता ने सीधे तार पर कहा कि जब कॉंग्रेस ने राओ विधानसभा के ही जीतु को मौका दिया युवा कॉंग्रेस को चलने का तो वहीं भाजपा ने भी विचार किया और भाजपा ने मुझे में देखी होगी तो मुझे दाइत्व दिया जब चुना हुआ हमारा आमने सामने तो जनता ने मुझसे बहतर उनको समझा होगा तो उनको चुना मेरा काम है विपक्ष का मैं कर रहा हूं क्या लगता है प्रतियुगिता ने कहीं ने कहीं उन्हें प्रदेश अदिक्ष रहें जो जनाधार वाले शेत्र कहे जाते हैं वहां के तमाम जो रह्वासी संग है वो जीतु-पटवारी की संस्था लक्ष के साथ जुड़े हुए हैं आपका ये जो लक्ष है कहा जाए जो सिधे तौर पर राजनितिक लक्ष है ये किस तरीके से रहवासी संगों के साथ तालमेल बिठाता है और कहा जा रहा है कि राव विधानसवा ऐसी विधानसवा है जहां पर चारो तरफ लक्ष का ही बोल बात इतना है कि पहले तो लक्ष अंस्था राजनितिक नहीं बिल्कुल ठीक है हमने जब काम लक्ष कि इस्तापना की थी छोटा सा उसका में बटाता हूं एक मिनिट में वह दहा संसकार में कहीं गया और वहां एक वेन के लिए लेट हो गया तो वेन का इंतजार करते डेड़ घंटा हो गया तो मैंने ऐसा लगा मुझे कि एक हम ये वेवस्था हमारे तरफ से करकर दें छेतर के लिए बिल्कुल तो वो संस्था बनाने का पहले प्रयास था फिर जब वेन हमने खरीद के दी या वेन के बड़ी एक लारी एक इसको कहे टाटा 407 बोलते हैं हमने सब दोस्तों ने मिलकर एक गाड़ी खरीद के दिए उसके बाद इसका विचार आया और इसका विचार आया एसे लोग जो कांग्रेस के विचार धारा से दूर रहते हैं उससे मानते नहीं हैं उससे कहीं कहीं संकोच करते हैं उन लोगों को भी उसकी साहता मिले संस्था के थुरूस का काम हो इसलिए हमने संस्था को रागेर राजनितिक रखा है और उसके माध्यम से हमने कई एसे काम क कि आपके राजनितिक मंत्र की अगर बात करें ऐसा राजनितिक मंत्र है कि आप जनता का जो दिल जीतने का जो एक आपका आनूठा अन्दाज है उसको हर दम कायम रखते हैं जो एक फॉर्मूला है आपके पास कोई वेक्ति आया पेड़ित आया आपके पास समस्या लेकर आया शिकायत लेकर आया उसकी ततकाल प्रभाव से जो सुनवाई होती है कौन सा राज्यतिक मंत रहेगी लगातार जो है जीतु पटवारी लोगों के दिलों पर लेकर उसके भाग्य होता है वेक्तिगत तूर पे खुब मेहनत करने की कोशिश करता हूं काम होना नहीं होना यह भाग्य और समय की बात चलिए आगे पड़ते हैं ऐसा कहा जाता है कि जो इंदौर शहर के बड़े जो डांडिया रास होते हैं जो गर्भा महुतसव होते हैं उसमें जो लक्ष गर्भा महुतसव हैं लक्ष गर्भा राज जो है उसका अ अपना अपना अरलग अलग स्थान है और लगतार फिल्मी कलाकार टीवी कलाकारों को बुलाना और खासतोर पर जब बड़ी संख्या में जं समूः वहां पर जुटता है यूबा कि यूपतिया अचानक भीड से निकलते हैं और जंता से हलो हाई करते हुए सीधे जो है डांडिया रास में देवी चड़नों में अपना नमन अरपित करने पहुंच जाते हैं यह कौन सा फॉर्मूला है और इससे यह अपको प्रेड़ना कहां से मिली कि देवी की अराधना का जो यह तौर तो राष्टिता की बात भी हमारे इसमें है और में चुकि माता जी के हुमारे दर्म में बड़ा एक महत्पूरून इस्ताने देवी देवताओं का जे तो उनके आधार परें के परम-पराये बनी है यह के सांसेक्षिक प्रोग्राम बने है और उस को आधार बना के हमारी ल अपने रख मन होता है कि उनकी सेव रोध करें उनकी हमें प्रोग करें उनसे प्रणाम करें उनको चरन चुने तो वह सूभाववेड प्रक्रिया ध्रने विदान सबाब केसर्भाग ब रिच है डूसरा राजे अन्दर नगर आरो भी है इसको की तो लेकर कि अलाव भी भूस सी चीजे सडकों के हालत आप देखोगे भी रोड के हालत आप देखोगे जो रहो विदान सभा पीड़ाब्लूडी के अंतरगाज आती है जो राज सरकार की है जी बल्कुर आप बात करोगे कोई ऐसा एजुकेशन इंस्टिटूट इस विदान सभा में न ह comparison कि बात इतनी हे कि बिजली को लेकर बड़े-बड़े भील आ रहे हैं गरीब के राशन कारण नहीं बं कि प्रक्रिया जो सामयुतरन प्रणाली है सारजनिय्क इस पूरी विदान सभा को एक अवेद धंदो का अड़ा बन गया है सरकार इस पे अन्भिग है उसकी लड़ाई हम आने वाले समय में और ताकत से लड़ेंगे क्या लगता है जीतू पटवारी जी रावु विदान सभा को लेकर अपनी मेहनत तो कर रहे हैं और लगातार आप सभा करो में मांना जाता है तो उसे राव विदान सभा का अड़ सा त्यू अक सबसे में व तू करता है काऊ कर्थे लिए इसका मतलब यहhang करitा है उसका मतलब यह जिगे संसास्च उना यभ यहा ग्या माइग संज तक ए आप Formule ए विदान सभा करते हैं कहीं बीज़ नकि ज कोशिश करो, मेरा हो से चुनाव लडने के एख्छा हरा हुगा है, बाकि पारेटे का जो निर्देश हुआ पालन होगा. कि इस गरीबों के बीच का पेसा जो बिचोलिया खा जाते हैं उनको राशन का पेसा उनको सबसीडी का पेसा उनको जो बीच का कारिकरता नेता या अधिकारी या बिचोलिया दलाल कोई भी खा जाता उसको डारेट केस सबसीडी ये कैसी योजना है जो गरीब की सेवा करती है कांग्रेस पर्टी ने इतीहासिक कदम उठाया है, जिसमें केस सब्सीडी किसान को तीन हजार रुपे महिना जो साथ साल से जिसके उम्र जादा और पांच एकर से जिसकी जमिन कम हों. ये एतिहासिक कदम कांग्रेस पार्टी ने उठाया है कांग्रेस पार्टी ने बहुततर हजार के रिणमाप की हैं कांग्रेस पार्टी ने गरीबों को पट्टे दिये थे एक बत्ती कनेक्शन दिया था गरीबों के राशन का ध्यान रखा था वन अधिनियम का जो गरीब हमा हरीजन आदिवासियों का ध्यान रखा था अलपसंख्यक भाईयों का ध्यान रखा था इन सब आधार पर कांग्रेस का मुल्यांग का नाम जनता करेगी और 2013 में मैं सो में से 120 नंबर इस बात को देता हूँ कि कांग्रेस की ही सरकार बनेगे चलिए ठीक है जीतू पटवारी जी एक ऐसा नाम जो बहापौर चुनाओं के लिए भी जो है अपनी दावेदारी जताता है जो लोकसभा चुनाओं के लिए भी हमेशा चर्चाओं में रहता है सुर्खियों में रहता है और अलग-अलग विधनसभाओं को लेकर के एक बार पटवारी का नाम शहर की सियासत में बड़ी गर्म जोशी के साथ लिया जा रहा है आपने साफ कर दिया है लक्ष राव विधानसभा जरूर है लेकिन जो अन्य विधानसभाओं में आपका दखल है उसका कितना फाइदा पार्टी को मिलेगा पार्टी के साथ हम सब मिलकर काम करेंगे महापूर और लोकसभा बहुत दूर है आज अवारी आवशकता है 2013 की विधानसभा उसमें हम कोशिश करेंगे के ज्यादा ज्यादा प्रित्याशी जिते हैं और में भी जीतू प्रुदेश कॉंग्रेश कांतिलाल भुरिया है किसे राज्यूतिक कैमिस्ट्री ह कांतिलाल जी बहुत अच्छे इंसां है अधिवासी है अपने अधिवासी नेचर हिए उनका बिल्कुल और बहुत सजन सरल कोई भी कारी करता है का हत पकड़ की बात कर सकता है उनके बात उसुनते आहssen बहुत सीदे आम नेताός जिसे घुड़े मैं समझता हूं कि एक बी आ और किस तरीके से जनता की समस्याओं को समाधान तक पहुचाने के लिए वो दिनराज जूटे रहते हैं. बहले तो मैं बताना चाहता हूं कि सार्जनिक जीवन में काम करने वाला जनता का सर्वेंट होता है. बिल्कुल ठीक हाँ. तो मैं कोशिश हमेशा वो करता हूं कि उनका अच्छा सर्वेंट बना रहूं, चुनाओ लड़ू या नहीं लड़ू, हारू या जीतू, उनका अच्छा सर्वेंट रहूं, राउं का तो खासकर विशेसकर मैं कोशिश करता हूं कि उनका सर्वेंट बना रहूं, उनकी सेवा करता रहूं जो काम मुझसे बन पड़े जो काम वो मुझे बताए मैं भगवान से प्रातना करता हूं कि उनको पूरा करूं वरतमान विधायक जीतु जिराती जिन पर आपने आरोप लगाया निश्क्रियता का कितना फायदा मिलेगा आपका उनके कारिकाल का आपको जिखास और पर कॉंग्रेस पार्टी के जामार सिफाई जीतु उनके फायदा मुझे मैं ऐसा सोचता हूं कि सारजुनिक जीवन में एक अपने जो प्रतिद्वंदी है राजनितिक दूसरी राजनितिक पार्टी का उसके फायदे के बजाए अपने खुद की इतनी महनत होनी चीए क उसका फायदा आप लो उनका फायदा और उनके नुकसान उनके तक मैं मेरी सेवाओं से मेरा फायदा लेने कोशिश करूँ राओ विधानसभा की जनता अगर आप पर भरपूर आशिरवाद बरसाती है और जीतु पटवारी को एक मौका मिलता है विधानसभा में जनता की नुमाइंदगी करने का तो वो कौन से वादे होंगे जो आप जनता से करने चाहेंगे और वो कौन से बड़ी ऐसी विकास की योजनाए है राओ विधानसभा की जनता के लिए कौन सी सौगाते होंगी जो जीतु पटवारी की तरफ सोने मिल सकती है राओ इसी एक विधानस सबसे जगे होगी जहां पर सिख्छा का सबसे बड़े केंद्र इस्थापित होंगे मैं चाहता हूं कि रहा हूं एक एसी विदान सबाज युवाँ का एक मार्ग देशन प्रित में वो करती हूं सबसे जादा कालेज जेमा सबसे जादा आयम है वहाँ पर आई टी उससे लगा हुआ है बर्माणु अनुसंदान केंद्र है मैं समझाओ के रूप में और भी इस हमारे सबसे पूराना हास्पिटल महां पर है जोगी तरह मास्पिटल इस देज यहां की रिड के अड़ी है शे देश की राजधाने दिल्ली में दामीनी के साथ जो भी कुछ हुआ दिल धिला देने वाली ये घटना थी और कहीं न कहीं इसके बाद देश की जो युवा है उसने वो कुरांथी के रूप में सडकों पर नजर आई और इनसाफ की गुहार के लिए पूरा देश एक बार फिर जो है सरकार से दो-दो हाथ करने के लिए तयार खड़ा है आपकी समेदना है क्या है क्या लगता है उन दरिंदों को क्या सजा मिलनी चाहिए और जो आवाम इंसाफ की गुहार लगा रही है उनके साथ कैसी आपकी आवास करें जहां तक प्रेश्ट ने है पर्टिकुलर दिल् कि हम महलाओं को एक तरफ तो कहते हैं कि बरोवरी का दर्जा देने की बात हो और एक तरफ उनके साथ ऐसा वेवार हो हम राजनितिक लोग कहते हैं महलाओं अपनी मर्यादा में रहे महलाओं के साथ पुरुष भी अपनी मर्यादा में रहना चाहिए हम एक महला से उम्मीद करते हैं कि वो तो अपने साथकारों का पालन करें वो अपने परिवार के और अपने अधरम known की और अपने समाज की मर्यादा करें, तो पुरुष का उच्त से ज्यादा उक्तरदाई हो गयो कि पुरुष प्रधान समाझ है, तो मैं समझता हूं कि महलाओं की रख्षा जब ही ह करने की आउशकता है इसमें कुछ निं कर सकती है राईनि तिकदल सब्सक्राइब सकते हैं इसमें समाज कर सकता है हम सब मिलके कर सकते हैं आप में कर सकते हैं मैं समझता हूं सब को मिलकर उस विशेय पे divisir tanic महलाओं के सम्मान को लेकर काम करना चीए बहुत बहुत शुक्रिया जीतु पटवारी जी हमसे खास बाचीत के लिए तो ये थे प्रदेश कॉंग्रेस के सचिव और राउ विधानसभा से अपनी दावेदारी जतारे जीतु पटवारी जिन्होंने साफतार पर कहा कि वो पब कातार देखते रहिए सिटी न्यूस